इस एक अमृत जैसी चीज को आप भी जहर बनाकर खा रहे हो और पता नहीं क्यों इतना लोग पसंद कर रहे हैं। उसके पीछे कारण ऐसा नहीं है जो जनता कर रही है, उसके पीछे कंपनियों की चाल है, क्योंकि कंपनियां इस प्यारी सी चीज को मिलने वाली जो कि हर आम आदमी की सब्जी है। हम यहाँ पर बात कर रहे हैं आलू के बारे में और खासकर बॉइल्ड पोटैटो, उबला हुआ आलू, जो कि आपको देश के हर घर में मिल जाएगा और आम आदमी की सब्जी है, बिल्कुल हर किसी के अप्रोच में मिलती है। हमेशा इसका रेट थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होता है, लेकिन बहुत ज़्यादा महंगा ये नहीं होता है। तो यहाँ पर बॉइल्ड पोटैटो यानी कि उबला हुआ आलू यदि खाते हो विद स्किन और विदाउट स्किन, आपको मल्टीपल हेल्थ बेनिफिट्स देता है। कोई साइड इफेक्ट्स नहीं है इसका, लगभग सभी में, छोटे बच्चे से लेकर वृद्ध अवस्था तक हर कोई खा लेता है आराम से। लेकिन इसी के साथ कंपनियों की चालाकी आप देखिए, लाखों करोड़ों का बिजनेस कर रही हैं, साथ ही साथ आपको बीमारियां भी दे रही हैं। यदि इसी आलू का आप टुकड़ों में काटकर कुछ तेल में, कुछ मसालों, नमक में फ्राइड करके, जिसको बोलते हैं फ्रेंच फ्राइज, जो बड़े-बड़े होटल रेस्टोरेंट्स में इवन पैकेट फूड्स में आपको मिलती है, तो ये as compare to boiled potato, boiled potato में 100 ग्राम से आपको 93 कैलोरीज मिलती है। लेकिन इसी 100 ग्राम के फ्रेंच फ्राइज यदि बना दिए जाएं तेल में उबाल कर फ्राई करके, तो वो आपको 93 के अगेंस्ट में 350 कैलोरी देती है। और फर्दर एक स्टेज और यदि इसको अपग्रेड कर दें, जो कि बहुत पसंद किया जाने वाला है, वो पैकेट में मिलता है और इतना एडिक्टिव है, यदि बच्चों को एक बार खिलाया तो बच्चा दोबारा वही मांगता है। बड़े भी खाते हैं क्योंकि उनको इसके हेल्थ इंप्लीकेशंस जो हैं पता नहीं है, उसको बोलते हैं चिप्स, पोटैटो चिप्स। यही 100 ग्राम यदि आलू के चिप्स बना दिए जाएं, यदि आप इनको खाते हो तो ये 93 कैलोरी के जगह आपको 550 कैलोरी देते हैं। इसी के साथ कार्बोहाइड्रेट्स की यदि बात करें तो पोटैटो आलू जो है उबला हुआ वो एक गुना यानी कि मल्टीप्लाई करता है, तो इससे आगे बढ़कर फ्रेंच फ्राइज इसका जो कार्बोहाइड्रेट्स लेवल है वो 3 गुना बढ़ जाता है और चिप्स का 5 गुना कार्बोहाइड्रेट्स लेवल आपका बढ़ जाता है। शुगर कंटेंट की यदि बात करें, बॉइल्ड पोटैटो के अंदर शुगर कंटेंट बहुत कम होता है, नेग्लिजिबल होता है। इसी के साथ फ्रेंच फ्राइज में 2 गुना बढ़ जाता है और चिप्स के अंदर ये 5 गुना शुगर कंटेंट जो है बढ़ा दिया जाता है, क्योंकि टेस्ट को इन्हेंस करना है, प्रिजर्वेटिव्स भी यूज़ करने हैं, बाकी सारी चीज़ें भी यूज़ करनी है जो एडिक्टिवनेस को बढ़ाती हैं, जिससे कि लत लग जाए। और इसी के साथ एक होता है सेटिएटी इंडेक्स, जो कि होता है भूख लगने की फ्रीक्वेंसी। यदि आप बॉइल्ड पोटैटो खाते हो तो आउट ऑफ 10 9 मार्क्स इसको मिले, यानी कि आपको जो भूख लगेगी, जो time of the feel hungry है, वो मोर देन 60 मिनट्स, 1 घंटा तक आपको ये पेट आपका भरा रखेगा, आपको हेल्दी फील होगा। लेकिन फ्रेंच फ्राइज यदि आप इतने ही खाते हो, जो 100 ग्राम की बात हुई थी, तो ये आपको लेस देन 60 मिनट्स में ही भूख लगने लग जाएगी। जो सेटिएटी इंडेक्स है इसका आउट ऑफ 10 ओनली 4। पोटैटो कितना था बॉइल्ड पोटैटो का 9, और फ्रेंच फ्राइज का कितना है 4। यहीं पर चिप्स का 0 है। लेस देन 10 मिनट्स में आपको जो है यू विल फील हंग्री. तो ये फैक्ट है आलू के बारे में, आम आदमी की सब्जी के बारे में। बिल्कुल एक छोटा सा मैंने आपको विद फैक्ट समझाने की कोशिश की है और आपसे मैं यही उम्मीद करूंगा कि इस जानकारी को आप बाकी लोगों तक शेयर करोगे। व्हाट्सएप ग्रुप में आप शेयर कर सकते हो, फेसबुक पर जैसे भी आपको शेयर करना उचित लगे आप कर सकते हो, क्योंकि ये वो सब्जी है कि कोई भी इसको इग्नोर नहीं कर सकता। और मुझे नहीं लगता कि कोई शायद ऐसा घर होगा जिस घर में ये सब्जी जो है उपयोग ना की जाती हो, और हफ्ते में लगभग एक दो बार तो हर किसी के घर में ये सब्जी किसी ना किसी रूप में बन जाती होगी। हाँ, इंडियन कल्चर में कुछ ना कुछ ऐसी इसकी जो है पकौड़े बना लिए, कभी कुछ बना लिया, तो उसके बहुत ज़्यादा ऐसे मतलब उपयोग हैं जो हम तेल में तल रहे हैं, वो हमारे घर का प्योर मस्टर्ड ऑयल होना चाहिए, कोकोनट ऑयल है या फिर जो है मूंगफली का तेल है, प्योर कोल्ड प्रेस्ड है, जैसा भी ये, that is far better than ये जो आपके पैकेट फूड मिलते हैं। और ये आपको इतनी ज़्यादा बीमारियां दे रहे हैं, जो फ्रेंच फ्राइज हो गए या फिर पोटैटो चिप्स हो गए, तो क्यों इस तरफ जाना है? एक तो कॉस्टली, दूसरा एक आलू के अंदर एक पैकेट जो है चिप्स बन जाता है। एक आलू की कॉस्ट क्या होगी, मान लीजिए दो तीन रुपए, पाँच रुपए भी यदि एक आलू की कॉस्ट में लगा लेता हूं आज की डेट में, तो वो पाँच रुपए का आलू पैकेट में कितना चिप्स आते हैं, कभी आप काउंट करके देखिए कि वेट कितना होता है उसका और प्राइस कितना होता है, तो कम से कम पंद्रह बीस गुना उसकी कॉस्ट जो है बढ़ा दी जाती है आप तक पहुंचते पहुंचते। और साथ में मिलता है एडिक्शन, साथ में मिलती हैं बीमारियां, और फिर वो आप पैसा खर्च करते हो अपनी हेल्थ को बचाने के लिए। तो सावधान रहिए और ऐसी चीज़ों को अवॉइड कीजिए, बाकी लोगों तक भी जानकारी शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।